हलो स्टूडेंट्स तो दिखिए आज अपन बात करने वाले हैं कि 2020 में जोसा की काउंसिलिंग में एक्सपेक्टेड कट अफ क्या रहेगा आफ्टर फाइनल राउंड तो यह आज अपन बात कर रहे हैं इंडियन इस्टिट्यूट्स आफ टेक्नलोजी आई-मस धनवाद के बारे में तो अभी फूर्थ राउंड में जो रैंकिंग चल रही है वो सबसे लास्ट में है और जिस पर यह क्लोजड होगा वो रैंकिंग यह है और लास्ट यहर की ओपनिंग रैंक आपके सामने है चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं वीडियो अपना सबसे पहले आप द अब आप देख सकते हैं एपलाइड जियो फिजिक्स फाइव इयर इंट्रिगेटट प्रोग्राम अभी ग्यारा हजार 906 पर चल रहा है जबकि हमारे अनुसार एक्सपेक्टेड कटप बारा हजार 361 है तो देखिए आप अभी बहुत चेंज होने वाले हैं करीबन चार सो रेंक का चेंज होने वाला है बिलकुल आप जो है फाइनल राउंड तक बने रहिए बिलकुल इसके बाद बात आती है मिनरल इंजिनिरिंग ठीक है तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें 11,883 और 12,125 अब देख सकते हैं करीबन करीबन 300 रेंक आप जाने वाला इसके बाद बात आती है इन्वार्मेंटल इंजिनिरिंग में आप देख सकते हैं कितना चेंज जाने की संभावना है इन्वार्मेंटल इंजिनिरिंग 11,453 पर अभी है फूर्थ राउंड के बाद और हमारा जो एक्सपेक्टेट कट अफ है वो बारह हजार आल्टालीस है यहने करीबन 500 रैंक उपर जायेगा इसके बाद माईनिंग माईनिंग मसीनरी इंजिनिरिंग यह आप देख सकते हैं अभी इसका कट आफ चल रहा है 11,069 जबंकि लास्ट यह था 11,443 तक निश्चित यह यह जाएगा इसके बाद माइनिंग इंजिनिरिंग अब चल रहा है दस एजार आठ सॉ सतत्त पे और लास्ट येर बंद हुआ था तसजार शेहसो चतिस पे तो इसमें कोई चेंज आने की संभावना नहीं है बिल्कुल अब इसके बाद सिविल इंजिनरिंग अभी चल रहा है नो हजार 399 पर लास्ट येर बंद हुआ था आठटेश इसमें कोई चेंज आनी की संभावना नहीं, अल्रेड़ी चेंज आ चुका है, इसके बाद केमीकल इंजिनरिंग, चल रहा है 8763, लास्ट इयर बंद वहा था 8703 पे, तो इसमें कोई चेंज आनी की संभावना नहीं है, पे्ट्रोलियम इंजिनरिंग, 8430 और लास्ट यर बंद हुआ था 8540 पर तो 100 डिजिट से लेके 1500 डिजिट तक इसमें उपर जाने की संभावना है Engineering Physics अभी चल रहा है 7870 पर लास्ट यर बंद हुआ था 8884 पर तो इसमें करीबन 600 अंग उपर जाने की संभावना देख रही है इसके बद मेकेनिकल इंजिनेरिंग 7218 पर चल रहा है लास्ट यर बंद हुआ था 6740 पर इसमें कोई चेंज होनी की संभावना नहीं है Electrical Engineering 5163 और चल रहा है यह लास्ट यर बंद हुआ था 5843 करीबन 200 रेंक इसमें उपर जाने की पूरी संभावना है Electronics and Communication अभी चल रहा है 4459 पर और लास्ट यर बंद हुआ था 5150 जीरो पर तो करीवन पास्वंग यह उपर जाने की पूरी संभावना है इसमें आप देखिए आप इसके बाद Mathematics and Computing अभी चल रहा है से 363 पर लास्ट यर बंद हुआ था 4000 पर तो 300 डिजिट यह उपर जाने की पूरी संभावना बना हुए कंप्यूटर साइंस लास्ट यर बंद अभी जो चल रहा है साथ 2790 पर लास्ट यर बंद हुआ था 2856 पर तो इसमें भी थोड़ी बहुत चेंज होनी की संभावना बड़ जादा संभावना नहीं है चलिए तो यह आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी तो आप लाइब सेशन भी हम लोग करने वाले जिसमें एक स्टूडेंट्स की क्यूरी का अंसर दिया जाएगा कहां प्लेस्मेंट अच्छा है कहां नहीं है क्या स्थितिया है आपको कौन सा कॉलेज मिल रहा है जैसे आपको पता हो गया हमीरपुर का प्लेस्मेंट कितना अच्छा जा चुका है एक लाग बीस अजार का प्लेस्मेंट जा चुका वहां पर तो इस तरीके से आप जो सूचते हैं बैसा नहीं है प्लेस्मेंट कहीं कहीं अच्छी जगह है उनका अच्छे कॉलेज है उनका प्लेस्मेंट बहुत अच्छा है यह सारी चीज़ें आप चैनल के स जलिए थेंक यू